हेलो स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं the sun academy. इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे chemical behaviour of halogens के टॉपिक को। तो जैसा कि हम पी ब्लॉक एलिमेंट्स के रिएक्शंस के बाद हम नेक्स्ट टॉपिक पे आ गए हैं, इसमें हम halogens के बारे में पढ़ेंगे और इनका chemical behaviour discuss करेंगे। तो इसके अंदर हम कुछ टर्म्स देखने वाले हैं, जैसे कि बॉन्ड इंथैल्पी या फिर bond energy, acidity of halogens, strength of oxidising agent and reducing agent, इनकी स्ट्रेंथ जो है वो halogens के अंदर कैसे होती है, इनके जो है वो पूरे हम सारे halogens के बारे में यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे बॉन्ड एंथैल्पी। बॉन्ड एंथैल्पी क्या है, इसे हम बॉन्ड एनर्जी भी कहते हैं। तो ये वो एनर्जी होती है जो किसी भी एक एलिमेंट को दूसरे एलिमेंट के साथ बॉन्ड तोड़ने के लिए चाहिए होती है। सपोज़ यहाँ पर एक क्लोरीन है, ये दूसरा क्लोरीन है, इन दोनों का बीच में एक बॉन्ड है, कोवेलेंट बॉन्ड है। अब इस बॉन्ड को अगर हमें तोड़ना है तो इस बॉन्ड को तोड़ने के लिए हमें कुछ एनर्जी देनी पड़ेगी, कुछ हीट देनी पड़ेगी, क्योंकि बॉन्ड को तोड़ने के लिए हर किसी भी बॉन्ड को तोड़ने के लिए हीट चाहिए होती है या एनर्जी चाहिए होती है। तो इसे जो एनर्जी हम देंगे वो एनर्जी का अमाउंट जो है इसकी बॉन्ड एनर्जी कहलाएगी। जितनी इस बॉन्ड की एनर्जी होगी उतनी हमें एनर्जी देनी होगी इस बॉन्ड को तोड़ने के लिए। तो बॉन्ड एनर्जी वो एनर्जी है जो हमें किसी भी बॉन्ड को तोड़ने के लिए चाहिए होती है। तो bond energy depends on size of atom, bond length and intermolecular forces. अब ये बॉन्ड एनर्जी किस पे डिपेंड करती है? बॉन्ड एनर्जी जो है वो एटम की साइज़ पे भी डिपेंड करती है, बॉन्ड की लेंथ कितनी है इस पे भी डिपेंड करती है, बॉन्ड लेंथ पे, या फिर इंटरमोलिकुलर फोर्सेस पे भी डिपेंड करती है कि मॉलिक्यूल्स के बीच में फोर्सेस कितनी है। तो इन तीनों चीज़ों को जहन में रखते हुए हम कैलकुलेट करते हैं बॉन्ड एनर्जी को। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं halogens की बॉन्ड एनर्जी के बारे में। तो आइए देखते हैं किस हैलोजन की कितनी बॉन्ड एनर्जी है। तो यहाँ पर halogens की बॉन्ड एनर्जी देखने के लिए हमें सबसे पहले कंसीडर करना होगा कि हैलोजन का सेम एलिमेंट्स के साथ बॉन्ड है। तो अब यहाँ पर फ्लोरीन है, यहाँ पर क्लोरीन का बॉन्ड है, ब्रोमीन का है और आयोडीन का है। ये F2 है, ये Cl2 है, ये Br2 है और ये I2 है। अब यहाँ पर इसका सबसे पहले रेडियस देखें तो इसका एटॉमिक जो रेडियस है वो है 72 फ्लोरीन का है, क्लोरीन का है 100। तो जैसे ही नीचे जा रहे हैं इसका एटॉमिक रेडियस बढ़ता जा रहा है। तो ये तो आपको पता है कि ग्रुप में नीचे जाने से एटॉमिक रेडियस बढ़ता है। आगे देखते हैं बॉन्ड लेंथ जो है ये भी जैसे ही हम नीचे जा रहे हैं तो जैसे ही एटॉमिक रेडियस बढ़ रहा है तो बॉन्ड लेंथ भी बढ़ रही है। मतलब जितना बड़ा एटम होगा उतनी बड़ी उनकी बॉन्ड लेंथ होगी। अब बॉन्ड लेंथ अगर बड़ी होगी तो हमें उसको तोड़ने के लिए जो है वो कम एनर्जी चाहिए होगी, क्योंकि एलिमेंट्स के बीच में अट्रैक्शन कम होगी।
तो जितनी बॉन्ड लेंथ बड़ी होगी उतनी बॉन्ड एनर्जी कम होगी। तो बॉन्ड एनर्जी वो एनर्जी होती है जो किसी भी बॉन्ड को तोड़ने के लिए चाहिए। तो अब यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर जैसे ही बॉन्ड की लेंथ बढ़ रही है तो बॉन्ड लेंथ अगर बढ़ रही है तो बॉन्ड की एनर्जी कम हो रही है, क्योंकि जैसे ही बॉन्ड लेंथ बढ़ेगी तो इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो न्यूक्लियस से थोड़ा सा दूर चले जाते हैं। तो दूर चले जाते हैं तो उन्हें वहाँ से रिमूव करना और बॉन्ड को तोड़ना ईजी होता है, तो एनर्जी कम हो जाती है। तो यहाँ पर हमारे पास जो है वो जैसे ही नीचे जाने से यहाँ पर बॉन्ड लेंथ कम हो रही है तो बॉन्ड एनर्जी जो है वो बढ़ रही है, कम हो रही है, बॉन्ड लेंथ बढ़ रही है और बॉन्ड एनर्जी कम हो रही है। तो अब देखें सबसे पहले जो यहाँ पर फ्लोरीन की बॉन्ड एनर्जी है वो one hundred ninety, one hundred fifty nine जो है वो ये है, और क्लोरीन की जो है वो 242 है, ये बढ़ गई है। अब नीचे जाने से जैसे ही कम हो रही है, सिर्फ एक फ्लोरीन की है जो यहाँ पर चेंज है, बाकी इनकी जो है नीचे जाने से डिक्रीज़ हो रही है। तो 242 है क्लोरीन की, ब्रोमीन की है 192 और 151 है आयोडीन की। अब ये एक एक्सेप्शन है जिसके अंदर फ्लोरीन की जो बॉन्ड एनर्जी है वो सबसे कम है। अब इसकी कम क्यों है, फ्लोरीन की तो ज़्यादा होनी चाहिए क्योंकि इसकी बॉन्ड लेंथ भी सबसे कम है। तो बॉन्ड लेंथ अगर कम है तो बॉन्ड एनर्जी तो ज़्यादा होनी चाहिए ना, तो इसकी कम क्यों है? यहाँ पर एक रीज़न है, fluorine is small size atom due to large repulsion between non bonding electron. तो फ्लोरीन के अंदर क्या है, अंदर जो अंदर के नॉन बॉन्ड बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन जो बॉन्ड के अंदर नहीं, बॉन्ड के अंदर अंदर नहीं है, अलग से जो नीचे वाले इलेक्ट्रॉन्स हैं उनकी रिपल्जन ज़्यादा है। तो यहाँ पर ये फ्लोरीन का अगर हम एटम यहाँ पर बना लें तो ये फ्लोरीन है। अब इस फ्लोरीन के अंदर क्या हो रहा है, ये हमारे पास जो फ्लोरीन के अंदर वाले जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये अंदर वाले इलेक्ट्रॉन्स की जो रिपल्जन है वो बहुत ही ज़्यादा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, इसकी बॉन्ड एनर्जी कम हो रही है, बॉन्ड जल्दी से टूटते जा रहे हैं, तो इसीलिए इस इसकी बॉन्ड एनर्जी कम है। फ्लोरीन की स्मॉल साइज़ की वजह से और इसके इलेक्ट्रॉन की लार्ज रिपल्जन, बड़ी रिपल्जन की वजह से क्या हो रहा है, बॉन्ड इनकी बॉन्ड एनर्जी कम हो रही है। बाकी इनकी जो क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, इनकी बॉन्ड एनर्जी ग्रुप में नीचे जाने से डिक्रीज़ हो रही है। तो इस तरह से अगर बॉन्ड लेंथ बढ़ी है तो बॉन्ड एनर्जी कम होगी। अब यहाँ पर increase in bond length, decrease in bond energy, जितनी ज़्यादा बॉन्ड लेंथ होगी उतनी कम बॉन्ड एनर्जी होगी। तो इस तरह से ये हमें बॉन्ड एनर्जी का यहाँ पर हमने पढ़ा। नेक्स्ट बिहेवियर हम देखेंगे एसिडिटी ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड्स। अब ये हाइड्रोजन हैलाइड्स क्या है, देखें हाइड्रोज halogens जो हैं वो जब भी हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करते हैं तो हमारे पास बनाते हैं हाइड्रोजन हैलाइड्स। ये एक तरह के एसिड्स होते हैं, जैसे कि हमने पढ़ा है कि H C L hydrochloric acid, H F hydrobromic acid, H B R sorry H F hydrofluoric acid, H B R hydrobromic acid and hydroiodic acid. ये चार halogens हैं जो हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करके हैलाइड्स बना रहे हैं और ये हैलाइड्स क्या हैं, एसिड्स हैं।
तो इन्हें हाइड्रोजन हैलाइड्स भी कहा जाता है। इन्हें हम जो है वो hydrogen fluoride, hydrogen chloride, hydrogen bromide और हाइड्रोजन आयोडाइड भी कह सकते हैं, या फिर हमें hydrofluoric acid, hydrochloric acid, hydrobromic acid and hydroiodic acid भी कह सकते हैं। तो इस तरह से ये हमारे पास चार जो है हाइड्रोजन हैलाइड्स हैं। अब ये क्योंकि एसिड्स हैं तो इनकी एक एसिडिटी होगी, एसिडिक स्ट्रेंथ होगी। वो एसिडिक स्ट्रेंथ हम यहाँ पर देखने वाले कि उसका ऑर्डर क्या होगा, कौन सा हाइड्रोजन फ्लोराइड जो है या कौन सा हाइड्रोजन हैलाइड सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, कौन सा हाइड्रोजन हैलाइड सबसे कम या फिर वीक एसिड होगा। तो ये हम यहाँ पर देखेंगे। तो एक बात हम यहाँ पर कंसीडर करेंगे कि कौन सा एसिड जो है वो स्ट्रॉन्ग होगा। तो सबसे पहले ये हमें देखना है कि कौन सा एसिड इनमें स्ट्रॉन्ग हो सकता है। तो सबसे पहले हाइड्रोजन हैलाइड्स जो है ये सारे एसिड्स होते हैं और ये सारे स्ट्रॉन्ग एसिड्स होते हैं। दूसरे एसिड्स के मुकाबले में बहुत ही स्ट्रॉन्ग एसिड्स होते हैं। लेकिन अगर हम इन चारों के दरमियान देखें तो ये एक दूसरे से कोई ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा, कोई कम स्ट्रॉन्ग होगा, लेकिन दूसरे एसिड से ये ज़्यादा एसिड स्ट्रॉन्ग होते हैं। अगर हम दूसरों, दूसरे एसिड्स की कंपैरिजन में देखें तो ये एसिड्स स्ट्रॉन्ग होते हैं, लेकिन इन, इनके बीच में हम कंपैरिजन करने वाले हैं। तो एक एसिड की स्ट्रेंथ क्या होती है? हमने एसिड और बेस वाले फर्स्ट ईयर के अंदर चैप्टर में पढ़ा था कि strength of acid equals to easily donate proton, मतलब जो एसिड इजीली प्रोटॉन को डोनेट कर सकता है, जल्दी से प्रोटॉन को डोनेट कर सकता है, उसे हम स्ट्रॉन्ग एसिड कहते हैं। तो प्रोटॉन को डोनेट करना मतलब H प्लस आयन को डोनेट करना। हमारे पास वो एसिड होता है जो H प्लस आयन को डोनेट करता है और OH नेगेटिव को जो डोनेट करता है उसे हम बेस कहते हैं। तो ये हमने फर्स्ट ईयर के चैप्टर में पढ़ा था कि H प्लस डोनर जो है वो हमेशा एसिड होता है और जो इजीली जितनी जल्दी H जो प्रोटॉन है वो डोनेट कर सकता है, जितनी जल्दी वो प्रोटॉन लूज़ कर सकता है उसे हम स्ट्रॉन्ग एसिड कहते हैं, और अगर वो इजीली लूज़ नहीं कर पा रहा है तो उसे हम वीक एसिड कहते हैं। तो अब यहाँ पर देखेंगे कि कौन जल्दी से प्रोटॉन को जो है वो रिलीज़ कर सकता है, कौन जल्दी से प्रोटॉन को डोनेट कर सकता है। तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहले प्रोटॉन डोनेट करना ये हम किससे देखेंगे, तो बॉन्ड एनर्जी के हिसाब से देखेंगे। जिसकी बॉन्ड एनर्जी सबसे ज़्यादा होगी वो जल्दी से प्रोटॉन को लूज़ नहीं करेगा, और जिसकी बॉन्ड एनर्जी सबसे कम होगी वो बॉन्ड को, वो H प्लस आयन को जल्दी लूज़ कर देगा। तो बॉन्ड एनर्जी जो है वो सबसे कम होनी चाहिए, वो सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, मतलब क्योंकि वो जल्दी से एन उसको लूज़ कर देगा प्रोटॉन को। बॉन्ड एनर्जी कम होनी चाहिए। तो एच आई जो है यहाँ पर हाइड्रोजन आयोडाइड, ये क्या है, ये इसकी बॉन्ड एनर्जी सबसे स्मॉलेस्ट है। तो ऊपर यहाँ पर हमने देखा था इस टेबल में, तो यहाँ पर देखें ये बॉन्ड लेंथ है, ये बॉन्ड एनर्जी है। हाइड्रोजन आयोडाइड की बॉन्ड एनर्जी जो है वो सबसे कम है और हमारे पास क्लोरीन की जो बॉन्ड एनर्जी है वो ज़्यादा है, और यहाँ पर ये जो फ्लोरीन के बॉन्ड एनर्जी है ये फिर से क्लोरीन से कम है। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि बॉन्ड एनर्जी जितनी कम होगी उतना वो एसिड जो है वो स्ट्रॉन्ग होगा।
तो यहाँ पर हाइड्रोजन आयोडाइड की सबसे कम है बॉन्ड एनर्जी, इसीलिए ये सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड है। और इस तरह से हम ये जाएंगे इस साइड पे तो यहाँ पर हमारे पास सबसे कम जो है वीकेस्ट एसिड होगा वो हाइड्रोजन फ्लोराइड होगा, हाइड्रोजन क्लोराइड उससे स्ट्रॉन्ग होगा और हाइड्रोजन ब्रोमाइड उससे भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा और हाइड्रोजन आयोडाइड सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड होगा। तो इसीलिए यहाँ पर जो ऑर्डर बनेगा, यहाँ पर बॉन्ड जो स्ट्रेंथ का, एसिडिटी की स्ट्रेंथ था, तो यहाँ पर ये हमारे पास ऑर्डर बन जाएगा। इस तरह से ये हम सिंबल लगा देंगे जिससे पता चलेगा कि हाइड्रोजन फ्लोराइड जो है वो वीक एसिड है, उससे ज़्यादा हाइड्रोजन क्लोराइड जो है वो, वो हमारे पास स्ट्रॉन्ग एसिड है और उससे ज़्यादा हमारे पास ब्रोमाइड है, उससे ज़्यादा आयोडाइड का एसिड है। तो ये एसिड इस तरह से जो है वो अगर हम ग्रुप में नीचे जाएंगे तो ये एसिडिक स्ट्रेंथ जो है वो बढ़ेगी और नीचे जो है वो स्ट्रॉन्ग एसिड्स होंगे। तो इस तरह से ये हमारे पास एसिडिटी ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड्स आ जाता है। आगे हम चलते हैं स्ट्रेंथ ऑफ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। अब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या है और इसकी स्ट्रेंथ जो है वो halogens में कैसे वेरी करती है, ये हम देखते हैं। तो पहले देख लेते हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या है। तो chemistry में आप दो तरह के रिएक्शंस पढ़ते हैं, एक होते हैं ऑक्सीडेशन रिएक्शन और एक होते हैं रिडक्शन रिएक्शन। तो ये दोनों रिएक्शन क्या हैं ये आप पहले से पढ़ चुके हैं। यहाँ पर मैं आपको सिंपल में बताऊंगा कि ऑक्सीडेशन रिएक्शन वो रिएक्शन होते हैं जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन जो है वो लूज़ होता है। तो अगर कोई भी एटम इलेक्ट्रॉन को लूज़ कर रहा है तो हम कहते हैं कि ये ऑक्सीडेशन हुई, इस एटम की ऑक्सीडेशन हुई है। अगर वो इलेक्ट्रॉन कोई भी एटम जो है वो इलेक्ट्रॉन को गेन कर रहा है तो उसका मतलब है उसकी क्या हो रही है, रिडक्शन हो रही है। तो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन का मतलब यही है, gain of electron and lose of electron. Gain of electron मतलब रिडक्शन और लूज ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब ऑक्सीडेशन। अब ये ऐसा कैसे होता है? क्योंकि जब भी इलेक्ट्रॉन गेन होता है तो एटम के ऊपर क्या हो जाती है, नेगेटिव चार्ज आती है, और जब भी नेगेटिव चार्ज आती है तो इसको हम रिडक्शन बोलते हैं, और जब भी पॉजिटिव चार्ज आती है, इलेक्ट्रॉन लूज होता है तो पॉजिटिव चार्ज आती है और इसको हम ऑक्सीडेशन बोलते हैं। तो ये दो रिएक्शन होते हैं, ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन रिएक्शन। अब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट क्या है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वो, वो एलिमेंट कहलाता है या फिर वो स्पीशी कहलाती है जो कि किसी भी रिएक्शन में खुद रिड्यूस हो जाए और दूसरे को, सामने वाले को ऑक्सीडाइज कर दे, मतलब खुद की जो है वो रिडक्शन हो जाए और सामने वाले एलिमेंट की ऑक्सीडेशन कर दे, इस, इस एलिमेंट को हम ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहते हैं। दूसरे अल्फाज में वन who accept electron, या वो खुद रिड्यूस हो जाए या वो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर ले, मतलब एक्सेप्ट इलेक्ट्रॉन मतलब गेन करना और गेन का मतलब होता है रिडक्शन, तो मतलब रिडक्शन ही होगी। अगर वो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो उसको हम रिडक्शन ही कहते हैं, और अगर खुद खुद रिड्यूस होकर दूसरे वाले को ऑक्सीडाइज कर रहा है तो उस एलिमेंट को हम ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहते हैं। तो एक रिएक्शन देख लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर सपोज हमारे पास है सोडियम, और ये सोडियम जो है ये रिएक्शन कर रहा है क्लोरीन गैस के साथ। तो यहाँ पर सोडियम और क्लोरीन गैस जो है ये मिलकर क्या बना लेंगे, सोडियम क्लोराइड बना लेंगे। तो यहाँ पर ये मैंने सिंपल रिएक्शन लिख दिया है जिसमें ये सोडियम क्लोराइड बन रहा है। तो यहाँ पर हम इसको बैलेंस कर देंगे। अब यहाँ पर आप देख लें, ये हमारे पास सोडियम है और यहाँ पर सोडियम की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, ज़ीरो। क्लोरीन की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, ज़ीरो। तो आपको पता है कि ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो एलिमेंट्स की और जो है वो कॉमन एलिमेंट या मॉलिक्यूल की ज़ीरो होती है, लेकिन जब वो कंपाउंड बना लेता है तो उसके ऊपर एक ऑक्सीडेशन स्टेट आ जाती है, जैसे कि यहाँ पर क्लोरीन की नेगेटिव है और यहाँ पर एक सोडियम की पॉजिटिव है। तो यहाँ पर सोडियम जो है ये ज़ीरो से पॉजिटिव के अंदर जा रहा है, मतलब इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ रही है, इसकी जो वैलेंसी है या ऑक्सीडेशन स्टेट है वो बढ़ रही है, तो इसको हम ऑक्सीडेशन बोलते हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट का बढ़ना। और क्लोरीन जो है यो वो यहाँ पर जाकर नेगेटिव में जा रहा है, तो मतलब इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कम हो रही है, तो ये क्या हो रही है, रिडक्शन। तो यहाँ पर क्लोरीन की रिडक्शन हो रही है और हमारे पास सोडियम की ऑक्सीडेशन हो रही है। अब किलो सोडियम की ऑक्सीडेशन क्यों हो रही है, क्योंकि क्लोरीन जो है वो रिड्यूस हो रहा है, तो क्लोरीन की रिडक्शन की वजह से ही सोडियम की ऑक्सीडेशन हो रही है। इसका मतलब है क्लोरीन क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, क्योंकि इसने सोडियम को ऑक्सीडाइज करवाया है। और सोडियम क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट है, क्योंकि इसने क्लोरीन को रिड्यूस करवाया है। तो इसीलिए यहाँ पर ये हैलोजन जो है, क्लोरीन जो है, ये क्या है, एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के तौर पे काम कर रहा है। और यहाँ पर क्योंकि खुद रिड्यूस हो रहा है तो मतलब सामने वाले को ऑक्सीडाइज कर रहा है। तो इसीलिए ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वो एजेंट होते हैं, वो एलिमेंट होते हैं जो कि खुद रिड्यूस हो जाएं और दूसरे को ऑक्सीडाइज कर दें। तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन, इसका मतलब यही है कि क्लोरीन ने जो है सोडियम से एक इलेक्ट्रॉन गेन किया है, क्योंकि क्लोरीन पर नेगेटिव चार्ज है और सोडियम पर पॉजिटिव है, तो सोडियम ने एक इलेक्ट्रॉन लूज़ किया है और क्लोरीन ने एक गेन किया है। तो इस तरह से ये हमारे पास ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं। तो मतलब यही है कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वो एलिमेंट होता है जो कि इलेक्ट्रॉन को गेन करता है। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि कौन सबसे स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और कौन कौन सबसे वीकेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो हमें पता है कि इलेक्ट्रॉन को यहाँ पर एक्सेप्ट करना है या इलेक्ट्रॉन को गेन करना है, तो यहाँ पर वो एलिमेंट जल्दी से इलेक्ट्रॉन को गेन कर लेगा जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा होगी। तो यहाँ पर हमें पता है कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से फ्लोरीन की सबसे ज़्यादा है, उसके बाद क्लोरीन की उससे कम है, और यहाँ पर इस तरह से ऑर्डर में जा रहे हैं। यहाँ पर आयोडीन की सबसे कम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, तो इसका मतलब है फ्लोरीन जो है वो सबसे जल्दी इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेगा, और इसका मतलब है ये इस स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो यहाँ पर हमारे पास फ्लोरीन सबसे ज़्यादा इसको स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, क्योंकि ये जल्दी से इलेक्ट्रॉन को गेन कर लेगा।
तो क्योंकि फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा है तो इसीलिए ये सबसे ज़्यादा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, स्ट्रॉन्गेस्ट स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। और सबसे वीकेस्ट जो है वो आयोडीन है, क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे कम है। तो due to highest electronegativity easily accept electron कौन करता है? फ्लोरीन। फ्लोरीन की सबसे ज़्यादा हाईएस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, इसीलिए ये जल्दी से इलेक्ट्रॉन को ले लेता है और जल्दी से रिड्यूस हो जाता है और इसीलिए इसको हम स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहते हैं। उसके बाद है स्ट्रेंथ ऑफ रिड्यूसिंग एजेंट। तो यहाँ पर रिड्यूसिंग एजेंट की halogens की स्ट्रेंथ कौन सी है? तो यहाँ पर देखें, हमने पढ़ा था कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं सारे halogens, तो यहाँ पर रिड्यूसिंग एजेंट की क्यों बात हो रही है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हैं तो रिड्यूसिंग एजेंट कैसे हैं? तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं हेलोजन आयंस की, हेल, हेलाइड आयंस की। हेलाइड आयंस मतलब chlorine negative, bromine negative, iodine negative, ये सारे क्या हैं? आयंस हैं। इन आयंस की जो है ये रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं। जो भी हेलोजन आयंस हैं ये सारे रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं। तो halide ions, chlorine, bromine, iodine are reducing agent and acids H C L negative, H B R negative and H iodine are reducing agent due to ability to donate electron. और यहाँ पर जो हमारे पास है H C L, H B R and H I, ये क्या है? ये सारे एसिड्स हैं। ये हमने पढ़ा था hydrochloric acid, hydrobromic acid and hydroiodic acid. तो ये क्या है? ये सारे एसिड्स हैं। इन पर भी जो है, इनमें भी ये जो क्लोरीन है इस पर नेगेटिव चार्ज होता है, ब्रोमीन पे नेगेटिव होता है और आयोडीन पर भी नेगेटिव चार्ज होता है। तो यहाँ पर ये सारे क्या हैं? ये आयंस हैं, एसिड्स हैं, ये सारे क्या हैं? ये रिड्यूसिंग एजेंट हैं। तो रिड्यूसिंग एजेंट का मतलब होता है वो एलिमेंट जो इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर दें या फिर खुद ऑक्सीडाइज हो जाएं। तो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेंगे तो मतलब ऑक्सीडाइज ही होंगे। तो जब भी हम आयंस की बात करते हैं तो ये आयंस जो है रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं। और अब हम बात करेंगे कि कौन से स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट होंगे और कौन से weakest oxidising sorry reducing agent होंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर एक रिएक्शन दे, देख लेते हैं। यहाँ पर है सोडियम और क्लोरीन, ये दोनों क्या हैं? आयंस हैं, सोडियम आयन और क्लोरीन आयन। तो यहाँ पर सोडियम पर पॉजिटिव चार्ज थी, क्लोरीन पर नेगेटिव चार्ज थी। जब यहाँ पर ये मिलकर साल्ट बना लिया इन्होंने सोडियम क्लोराइड, तो यहाँ पर दोनों की क्या है? ज़ीरो है। तो यहाँ पर ज़ीरो जो है वो इनकी ऑक्सीडाइजेशन स्टेट है। अब क्लोरीन यहाँ पर पहले नेगेटिव में था, अब यहाँ पर जाकर ये ज़ीरो हो गया है, तो मतलब ज़ीरो से नेगेटिव में आ गया है, मतलब इसकी चार्ज बढ़ गई है या कम हो गई है? मतलब बढ़ गई है। तो ज़ीरो जो है, माइनस जो है वो ज़ीरो से कम होता है। तो यहाँ पर मतलब इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ गई है, इसीलिए हम कहते हैं कि ये क्या हो रहा है? ऑक्सीडाइज हो गया है। तो क्लोरीन यहाँ पर ऑक्सीडाइज हो गया है, मतलब ये क्या है? रिड्यूसिंग एजेंट के तौर पे काम कर रहा है, इसने सोडियम को रिड्यूस कर दिया है। तो यहाँ पर सोडियम पॉजिटिव था, अब यहाँ पर ज़ीरो हो गया है, मतलब इसकी प्लस वन जो चार्ज थी वो भी कम हो गई, ज़ीरो हो गया है। तो यहाँ पर ये क्या हो गया है? रिड्यूस हो गया है। तो इसने क्लोरीन ने सोडियम को रिड्यूस कर दिया, मतलब ये रिड्यूसिंग एजेंट है और खुद ऑक्सीडाइज हो गया। तो यहाँ पर क्लोरीन क्या काम कर रहा है? रिड्यूसिंग एजेंट के तौर पे काम कर रहा है। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि कौन सा एलिमेंट जो है वो सबसे ज़्यादा रिड्यूसिंग एजेंट होगा और कौन सा सबसे कम रिड्यूसिंग एजेंट होगा। तो यहाँ पर जो ट्रेंड होगा, जो ऑर्डर होगा, वो अपोजिट हो जाएगा ऑक्सीडेशन स्टेट, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से। तो जब हमने ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का देखा था तो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी थी? फ्लोरीन की थी, तो ये सबसे ज़्यादा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट था। लेकिन अब सबसे ज़्यादा रिड्यूसिंग एजेंट कौन होगा? यहाँ पर आयोडीन होगा, क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे कम है और सबसे कम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है तो ये जल्दी से इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर सकता है, इलेक्ट्रॉन को दे सकता है। यहाँ पर फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा है तो ये जल्दी से इलेक्ट्रॉन को लूज़ नहीं कर सकता, इलेक्ट्रॉन नहीं दे सकता। तो इसीलिए सबसे वीकेस्ट जो हमारे पास वीकेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट है वो कौन है? फ्लोरीन है। और यहाँ पर स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग रिड्यूसिंग एजेंट हमारे पास कौन है? आयोडीन है। तो आयोडीन स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, सॉरी रिड्यूसिंग एजेंट है। तो यहाँ पर देख लें, ये जो सिंबल है ये ज़ाहिर कर रहा है कि यहाँ पर ये जो है ये स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है और fluorine strong weakest reducing agent है। अब इस तरह से यहाँ पर हम जाएंगे तो फ्लोरीन से ज़्यादा जो है रिड्यूसिंग एजेंट कौन है? क्लोरीन है। क्लोरीन से ज़्यादा रिड्यूसिंग एजेंट ब्रोमीन है और ब्रोमीन से भी ज़्यादा आयोडीन रिड्यूसिंग एजेंट है। तो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट आयोडीन है क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे कम है। तो ये हमारे पास जो है वो रिड्यूसिंग एजेंट का टॉपिक था। आगे चलते हैं। Chlorine can displace bromine and iodine from its salts. अब क्लोरीन जो है ये ब्रोमीन और आयोडीन को इनके साल्ट्स में से डिस्प्लेस कर सकता है, मतलब निकाल सकता है और ख़ुद आकर सोडियम के साथ जो है वो साल्ट बना सकता है। अब क्यों? क्योंकि ये जो है ज़्यादा कम रिड्यूसिंग एजेंट है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ज़्यादा है। तो यहाँ पर हमारे पास साल्ट है सोडियम ब्रोमाइड, ये एन ए बी आर, और जब हमने इसमें क्लोरीन को ऐड किया तो यहाँ पर देखें ब्रोमीन जो है ये अलग हो गया और क्लोरीन जो है सोडियम के साथ आ गया और सोडियम क्लोराइड बन गया। तो ऐसा क्यों हुआ? तो यहाँ पर क्लोरीन ने जो है वो ब्रोमीन को डिस्प्लेस कर दिया, अलग कर दिया रिएक्शन से और सोडियम क्लोराइड बना लिया। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि क्लोरीन जो है वो ब्रोमीन से ज़्यादा रिएक्टिव है। तो यहाँ पर अगर रिएक्टिविटी का हम ऑर्डर देखें तो सबसे ज़्यादा रिएक्शन जो करता है वो फ्लोरीन होता है क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है। तो फ्लोरीन सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है, उससे कम रिएक्टिव है क्लोरीन और क्लोरीन से भी कम रिएक्टिव है ब्रोमीन, ब्रोमीन से भी सबसे कम रिएक्टिव जो है वो आयोडीन है। तो अगर क्लोरीन को हम ब्रोमीन और आयोडीन के सामने पेश कर दें तो ये क्लोरीन जो है ये इन दोनों को डिस्प्लेस कर देगा क्योंकि ये ज़्यादा रिएक्टिव है। तो यहाँ पर क्लोरीन ज़्यादा रिएक्टिव है, इसीलिए ये ब्रोमीन को हटाकर यहाँ पर साल्ट बना लेगा सोडियम के साथ। और ब्रोमीन जो है ये आयोडीन के साथ आयोडीन को हटा देगा क्योंकि ये इससे ज़्यादा रिएक्टिव है, तो इसीलिए यहाँ पर आयोडीन को हटा देगा ब्रोमीन और यहाँ पर सोडियम ब्रो, सोडियम ब्रोमाइड बना देगा और यहाँ पर आयोडीन जो है ये अलग हो जाएगा। तो इस तरह से ये इसीलिए एक दूसरे को हटा पा रहे हैं क्योंकि ये ज़्यादा रिएक्टिव हैं। तो बुक के अंदर एक हमारे पास सेल्फ असेसमेंट के अंदर क्वेश्चन है कि chlorine can displace bromine and iodine from its salts but why fluorine can't. तो देखें ब्रोमीन और आयोडीन को जो क्लोरीन है ये हटा पा रहा है, क्योंकि क्लोरीन इन दोनों को हटा सकता है इस इनके साल्ट्स में थे। बट जो हमारे पास फ्लोरीन है ये तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है, तो ये इन दोनों को क्यों नहीं हटा पा रहा है? तो ऐसा इसलिए क्योंकि ये जो रिएक्शन होता है ये एक्वस सॉल्यूशन में होता है, वाटर वाले सॉल्यूशन के अंदर होता है। तो जब भी वाटर के अंदर अंदर हम फ्लोरीन को ऐड करते हैं तो ये फ्लोरीन जो है ये जल्दी से हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट कर लेता है। वाटर के अंदर जो हाइड्रोजन मौजूद है उसके साथ रिएक्शन कर लेता है और क्या बना लेता है, हाइड्रोजन फ्लोराइड या फिर हाइड्रोफ्लोरिक एसिड, और ऑक्सीजन को ये अलग कर देता है वाटर में से। तो इस तरह से क्या हो जाता है, एक एसिड बन जाता है और इसका रिएक्शन जो है ये उस साल्ट को जो है अलग नहीं करता, उसको डिस्प्लेस नहीं करता, बल्कि ये अपना ही एक एसिड बना लेता है। तो इसीलिए ऐसा होता है कि फ्लोरीन जो है वो ब्रोमीन और आयोडीन को डिस्प्लेस नहीं करता। आगे चलते हैं, chlorine as an auto oxidizing and reducing agent. तो क्लोरीन जो है ये एक ऐसा एलिमेंट है जो कि ऑटो ऑक्सीडाइजिंग और ऑटो रिड्यूसिंग एजेंट है, मतलब खुद ही रिड्यूस होता है और खुद ही ऑक्सीडाइज भी हो जाता है। तो यहाँ पर एक मॉलिक्यूल है क्लोरीन का और यही इसी रिएक्शन के अंदर ऑक्सीडाइज भी हो रहा है और रिड्यूस भी हो रहा है। तो देखें यहाँ पर कैसे ये क्लोरीन है, क्लोरीन गैस है तो यहाँ पर इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट जो है ज़ीरो है। यहाँ पर हमारे पास वाटर के साथ जब इसका रिएक्शन करवाते हैं तो यहाँ पर हमारे पास दो कंपाउंड बनते हैं, एक है hydrochloric acid H H C L, ये हमारे पास हाइड्रोक्लोरिक एसिड है एक, और ये दूसरा एसिड बनता है जिसका नाम है हाइपोक्लोरस एसिड, ये एच ओ सी एल, ये हमारे पास हाइपोक्लोरस एसिड है। तो यहाँ पर देखें क्लोरीन जो है ये पहले ज़ीरो था, अब यहाँ पे क्लोरीन जो है ये क्या हो रहा है, यहाँ पर इसकी स्टेट क्या हो रही है, ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पर नेगेटिव हो रही है। तो इसका मतलब है यहाँ पर क्लोरीन क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है। अब यहाँ पर हम लिख देते हैं ये क्लोरीन रिड्यूस हो रहा है। अब यहाँ पर सेम रिएक्शन में आप देखें ये क्लोरीन का जो दूसरा एटम है ये कहाँ जा रहा है, इस एसिड के अंदर जा रहा है। तो यहाँ पर ये क्लोरीन की जो चार्ज है वो क्या है, पॉजिटिव है। अब पॉजिटिव कैसे है, यहाँ पर हाइड्रोजन की जो है प्लस वन है, ऑक्सीजन की माइनस टू है, तो प्लस वन माइनस टू कितनी हो गई, माइनस वन। अब माइनस वन है तो इसकी प्लस वन होगी, क्लोरीन की यहाँ पर प्लस वन है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, ये जो है ऑक्सीडेशन हो रही है क्लोरीन की, तो यहाँ पर ऑक्सीडेशन हो रही है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है देखें, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन एक ही मॉलिक्यूल के अंदर हो रहे हैं, तो एक ही मॉलिक्यूल ऑक्सीडाइज भी हो रहा है, एक ही मॉलिक्यूल रिड्यूस भी हो रहा है, इसीलिए क्लोरीन को हम auto oxidizing and reducing agent कहते हैं। ये जो है वो ऑक्सीडाइज भी हो सकता है और रिड्यूस भी हो सकता है एक ही रिएक्शन के अंदर। तो ये था आज का हमारा टॉपिक जिसके अंदर हमें halogens की जो प्रॉपर्टीज़ थी, जो बिहेवियर था वो हमने डिस्कस किया। होपफुली ये आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि ऐसे ही रिएक्शंस और ऐसे ही जो आपको वीडियोज़ हैं हमारे चैनल पे इस पे मिलती रहें। और हमारे दू-, दूसरे चैनल हैं जो बायोलॉजी के और फिज़िक्स के, वो भी आप अगर चाहें तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, उन पे भी लेक्चर्स अपलोड होते हैं और वो जाके आप देख सकते हैं। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।